Dosto namskar, आपका स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों कल हम लोगों ने NCERT polity class 6 chapter 2nd को अच्छे से पढ़ा था। आज टाइम आ गया है उसी चैप्टर को फटाफट रिवाइज करें और अपनी कॉपी में कैसे शॉर्ट नोट्स बनाएं उसकी भी दोस्तों तैयारी आज करेंगे। यह क्लासेस प्रीलिम्स, State pcs के लिए और upsc के लिए बहुत अधिक इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों इस क्लास को स्टार्ट करने से पहले चार लाइनें आपके लिए। ना थके अभी पैर, ना थके अभी पैर, ना अभी हिम्मत हारी है, हौसला है जिंदगी में कुछ कर दिखाने का, इसलिए अभी भी सफ़र जारी है। दोस्तों यह क्लास State pcs के लिए, upsc एग्जाम्स के लिए, SSCCGL के लिए, DSSSB के लिए, SUPER TET के लिए, टीजीटी पीजीटी के लिए, पीआरटी के लिए, SSCGD के लिए, SSC के लिए, इवन ऐसे सारे के सारे एग्जाम्स जिसमें पॉलिटी आती है, यह क्लास दोस्तों सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो अपना जो टॉपिक है वह है विविधता एवं भेदभाव। देखिए विविधता क्या होता है, जिसको इंग्लिश में डाइवर्सिटी कहते हैं। इस पृथ्वी पर जितने भी जीव जंतु पाए जाते हैं, चाहे वह पेड़ पौधे की कैटेगरी में आते हों, चाहे वह जानवरों की कैटेगरी में आते हों, सारे के सारे विविधता के ही अंतर्गत आते हैं। दोस्तों देखिए है क्या, हम क्या बोलते हैं, क्या खाते हैं, क्या पहनते हैं, क्या उत्सव मनाते हैं, इस पर उस स्थान के भूगोल व इतिहास का असर पड़ता है। बिल्कुल दोस्तों, भारत में टोटल 28 राज्य, 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। सभी राज्यों की बोली भाषा अलग है, पहनावा अलग है, खान पियन अलग है, कुछ ना कुछ दोस्तों परिवर्तन है। आप जम्मू कश्मीर से तमिलनाडु, केरल तक आ जाइए, इधर गुजरात से अरुणाचल प्रदेश तक जाइए, सभी की ड्रेसिंग सेंस में, सबकी भाषा में, वेशभूषा में अंतर देखने को मिलेगा। भारत एक ऐसा दोस्त है, देश है दोस्तों जहां पर सभी धर्मों के लोग निवास करते हैं। सभी धर्मों की धर्म ग्रंथ, जो धर्म ग्रंथ होते हैं, धार्मिक किताबें होती हैं, वो अलग होते हैं, उनके फेस्टिवल अलग होते हैं, उनकी जो पोशाकें होती वो भी अलग होती हैं। तो हम क्या बोलते हैं, क्या खाते, क्या पहनते, क्या उत्सव मनाते हैं, इस पर उस स्थान के भूगोल व इतिहास का असर पड़ता है। जैसे कोई व्यक्ति लद्दाख में रहेगा तो वह सर्दी वाले मौसम में रहेगा, उसका जो ड्रेसिंग सेंस होगा गर्म कपड़े वह अधिक पहनेगा। इसी जगह आप एग्जाम्पल लेना चाहें तमिलनाडु का, जहां पर मौसम समान रहता है, तापमान एक जैसा रहता, ना ही तो गर्मी अधिक होती और ना ही सर्दी अधिक होती, एकदम समान टेम्परेचर रहेगा। तो वहाँ का जो व्यक्ति होगा नॉर्मल सी शर्ट पैंट में आराम से वह रह सकता है, क्योंकि वहाँ पर सर्दी नहीं होती है। इनके खान पियन में भी थोड़ा बहुत जरूर दोस्तों अंतर पाया जाएगा। तो ये छोटे-छोटे से अंतर होते हैं जिनको डियर स्टूडेंट्स हमें समझना होता है। और विविधता और भेदभाव पर आपको लिखने की कोशिश करनी चाहिए कम से कम 250 शब्दों की। आगे बढ़ते हैं। अब अपने पास जो अन्य हेडिंग है वह है पूर्वाग्रह। अर्थात पूर्वाग्रह होता क्या है? इसका अर्थ पूर्ण निर्णय है, अर्थात किसी मामले के तथ्य की जांच किए बिना ही राय बना लेना या मान लेना। जैसे कोई व्यक्ति राहुल है और वो ऐसे समुदाय से बिलोंग करता है कि जहां शिक्षा का कम, बिल्कुल भी शिक्षा है ही नहीं, एकदम शिक्षा का अभाव है। अगर वो बाई चांस किसी व्यक्ति के पास जाएगा तो वो ऑटोमेटिक उसका माइंडसेट होगा, राहुल ऐसे समुदाय से संबंध रखता है जहां पर शिक्षा बिल्कुल भी नहीं है, तो राहुल भी अनपढ़ होगा, राहुल भी अनपढ़ होगा, ये धारणा है उस व्यक्ति की। बट लेकिन जब राहुल ने बताया नहीं I am well educated, I am graduate, तब उसे विश्वास हुआ नहीं ये बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं। कई बार हम लोगों के संदर्भ में नकारात्मक पूर्वाग्रह बना देते हैं जो भेदभाव को जन्म देता है। जैसे जिस जाति धर्म समुदाय में जन्म लेंगे उसी के अनुसार कार्य करेंगे। पहले ऐसा होता था, बट संविधान बना, संविधान के अनुसार देश का संचालन हुआ, तब बहुत सारे परिवर्तन दोस्तों देखने को मिलते हैं। कुछ सामाजिक पूर्वाग्रह जो लड़का लड़की में भेदभाव को जन्म देते हैं, जैसे लड़की मज-, लड़का जो होता मजबूत होता, मर्द को दर्द नहीं होता, लड़का कभी रोता नहीं, लड़की कमज़ोर होती है, लड़का जो लड़की होती है शारीरिक रूप से लड़कों से कमज़ोर होती है, लड़की आईपीएस ऑफिसर नहीं बन सकती है या कोई अच्छा काम नहीं कर सकती या कुश्ती नहीं लड़ सकती। ये सब मनोभावनाएं होती हैं। क्या होती दोस्तों? इस तरीके की विभिन्न प्रकार के भेदभाव के आपने उदाहरण अपने समाज में देखे होंगे। और दोस्तों इवन अपने घर तक में ऐसा कुछ आपने देखा होगा कि बहन भाई में भी अंतर होता है। यही दोस्तों भेदभाव को खत्म करना है और मैसेज देना है सभी लोग समान हैं। देखिए दोस्तों, जैसे लड़की लड़कियां ऐसी होती हैं कमजोर, कोमल, मृदु स्वभाव, ये दोस्तों सोसाइटी का मानना होता है। लेकिन आईपीएस करण, अब तो बहुत सारी लड़कियां ऐसी हैं जो पायलट हैं, एरोप्लेन भी उड़ाती हैं, ट्रेन भी चलाती हैं, सारे के सारे काम लड़कियां करती हैं। किसी भी मामले में कोई भी लड़की लड़के से कम नहीं होती है। लड़के वे रोते नहीं, कमज़ोर नहीं होते, वे बहादुर होते। क्या दोस्तों लड़कों के अंदर भावनाएं नहीं होती? जब किसी लड़के का किसी एक दो नंबर से कहीं सिलेक्शन ना हो तो उससे पूछिए, उसे रोना आता है, लेकिन वह यह सोचकर नहीं रोता है कि समाज क्या कहेगा, लोग क्या कहेंगे।
बट दोस्तों भावनाएं तो होती हैं सभी की, तो इसी कहने का मतलब है कि लड़के और लड़कियां सभी एक समान होते हैं। रूढ़िबद्ध धारणा जब हम सभी लड़कों को एक ही छवि में बांध देते हैं या उनके बारे में पक्की धारणा बना लेते हैं तो उसे रूढ़िबद्ध धारणा कहते हैं। उदाहरण, जब हम धर्म, लिंग या देश के आधार पर किसी को कंजूस, अपराधी, बेवकूफ बोलते हैं। यहाँ कहने का मतलब था रूढ़िबद्ध ऐसी कुछ मान्यताएं, प्राचीन मान्यताएं, प्राचीन प्रथाएं जिसके कारण मान लिया गया कि पुरुष मर्द है, उसको कभी दर्द नहीं होगा, वो कभी रोएगा नहीं, उसको कोई तकलीफ नहीं होगी। बट दोस्तों ऐसा कहीं कुछ नहीं होता है, ऐसा कहीं कुछ भी नहीं होता है और ना ही किसी धर्म और जात लिंग के आधार पर हम किसी मान्यता को मानते रहेंगे। अगर कोई प्राचीन मानता है तो उस पर एक बार तर्क जरूर करें और उसके बारे में जानकारी जरूर एकत्रित करने की कोशिश करें। ये आपके प्रीलिम्स एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। रूढ़िबद्ध धारणा बड़ी संख्या में लोगों को एक ही प्रकार के खांचे में जड़ देती है। भेदभाव तब होता है जब हम लोग पूर्वाग्रह या रूढ़िबद्ध धारणाओं के आधार पर व्यवहार करते हैं। जैसे दोस्तों इसी चैप्टर में बताया गया था ब्राह्मण वैश्य, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य शूद्र। तो माइंडसेट क्लियर था कि नहीं, जो शूद्र है वो सफाई का कार्य करेंगे, निम्न स्तर का कार्य करेंगे, वो शिक्षा नहीं ले सकते, वो शिक्षा नहीं दे सकते, वह किसी भी तरीके से आगे नहीं बढ़ सकते। ये एक रूढ़िबद्ध धारणा थी। बट धीरे धीरे देश आज़ाद हुआ 15 अगस्त 1947 को और संविधान का निर्माण हुआ। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी ने संविधान का निर्माण किया और दलितों के नेता कहलाए। इन्होंने संघर्ष किया कि हमें समानता का व्यवहार मिलना चाहिए, अस्पृश्यता का उन्मूलन होना चाहिए, जिसका अनुच्छेद 17 में भी चर्चा है। अनुच्छेद 15 में बताया गया है कि जन्म, जन्म स्थान पर, लिंग के आधार पर, धर्म के आधार पर, निवास के स्थान पर, किसी भी आधार पर किसी भी व्यक्ति के साथ भेदभाव नहीं होना चाहिए। दोस्तों तो आपको बता दें, कुछ लोगों को विविधता और असमानता पर आधारित दोनों ही तरह के भेदभाव का सामना करना पड़ता है। बिल्कुल दोस्तों, इसी चैप्टर में आपने पढ़ा होगा, एक फोटो भी आपने देखी होगी कि कुछ बच्चे आगे बैठे हैं और कुछ दो तीन बच्चे उस भीड़ से अलग बैठे हैं। उनके साथ असमानता तो हो ही रही है, साथ में दोस्तों भेदभाव भी हो रहा है और वह लोगों से भी अलग रखे जा रहे हैं। उनको यह कहकर कहा जा रहा है कि आप एक साथ शिक्षा ग्रहण नहीं कर सकते हैं, आप एक नलके से पानी नहीं भर सकते हैं, आप एक कुएं से पानी नहीं ले सकते, आपका घर गांव के अंदर नहीं हो सकता, आपको निवास स्थान गांव के बाहर बनाना पड़ेगा, आप सभी लोगों के साथ घूम फिर नहीं सकते हैं। इस पर बहुत सारी मूवी भी बनी, द सूत राइजिंग, जय भीम, या बहुत सारी ऐसे आर्टिकल 15, इस टाइप की काफ़ी सारी मूवीज़ बनी है जो इस सब कॉन्सेप्ट को क्लियर करती हैं। दोस्तों।
अब हम लोग देखेंगे विविधता। वे उस समुदाय के सदस्य हैं जिसकी संस्कृति को मूल्यवान नहीं समझा जाता। असमानता, यदि वे गरीब हैं, उनके पास अपनी जरूरतों को पूरा करने के साधन नहीं है। देखिए, वे उस समुदाय के सदस्य हैं जिसकी संस्कृति को मूल नहीं, मूल्यवान नहीं समझा जाता, अर्थात उनकी संस्कृति कैसी हो, कुछ भी हो, उसे किसी भी टाइप की कोई इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है। असमानता, यदि वे गरीब हैं और उनके पास अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के साधन नहीं होते। जब आप किसी व्यक्ति को समाज से एकदम अलग रखेंगे, आपस में उसे घुलने मिलने नहीं देंगे, उसका निवास घर के बाहर होगा, उसके पास पर्याप्त साधन नहीं होंगे, तो दोस्तों ना तो उसके पास पैसा होगा, ना ही साधन होंगे, ना ही वो विकास कर पाएगा, ना ही आगे बढ़ पाएगा। तो यही सब इस चैप्टर में बताने की दोस्तों कोशिश की गई है। इस प्रकार के दोहरे भेदभाव का सामना क्या धार्मिक जनजातियां समुदाय किसी विशेष जगह के लोग कर रहे हैं। दोस्तों आप भारत के किसी भी हिस्से में चले जाएं, चाहे उत्तर हो, चाहे दक्षिण हो, चाहे पश्चिम हो, चाहे पूर्व हो, ऐसी आपको घटनाएं आए दिन सुनने को मिलेगी कि जात के धर्म पर भेदभाव किया गया या धर्म के आधार पर भेदभाव किया गया या गरीब या अमीर के रूप में भेदभाव किया गया। बहुत सारी ऐसी घटनाएं सुनने को मिलेंगी। इवन कुछ इंडियन एक्टर्स या और बहुत सारे फेमस सेलिब्रिटी जब फॉरेन जाते हैं तो उन्हें रंग भेद का भी शिकार होना पड़ता है। अब देखेंगे दलित शब्द। इस शब्द को नीची कहे जाने वाली जाति के लोग अपनी पहचान के रूप में इस्तेमाल करते हैं। इसका अर्थ है दबाया गया, कुचला गया। सरकार ऐसे लोगों को अनुसूचित जनजाति के वर्ग में रखती है। देखिए दोस्तों, अनुसूचित जनजाति प्लस अनुसूचित जाति के रूप में इनको रखती है। इन्हें हजारों साल से पहले न तो बराबरी का दर्जा दिया गया है, न ही शिक्षा में मौका दिया गया था, न ही इनको रहने के लिए कायदे के घर दिए गए थे, न ही इनको मजदूरी करने के अच्छे अवसर मिले थे, न ही किसी तरीके से पैसा इनको दिया गया था। सिर्फ इनको निम्न स्तर के ही कार्य करवाए जाते थे, जैसे सफाई करना, जूते बनाना, घर का काम करना, बर्तनों का सब घर की सफाई लिपाई पुताई, इस तरीके से काम करना। आप लोगों ने दोस्तों केरल की एक घटना सुनी होगी, नंगेली, जो कि उसने स्तन टैक्स का घोर विरोध किया था। उस समय जो दलित समुदाय की महिलाएं होती थी उनको अपने स्तन ढकने का अधिकार नहीं था, तो नंगेली ने इसका घोर विरोध किया था, तो उसने अपने स्तन ढक लिए थे, तो वहाँ के ब्राह्मण वर्ग के लोगों ने उसका विरोध किया था, कहा था कि इसका टैक्स आपको देना पड़ेगा। टैक्स के तौर पर उन्होंने अपने एक स्तन को काट कर दे दिया था, जो बड़ी दुखदाई घटना रही। इससे काफ़ी रक्त बहने के बाद उनकी डेथ हो गई थी। तो सोचिए दोस्तों, ये समाज कैसा रहा है।
उसी पर यह आधारित है कि दलित इस शब्द को नीची कहे जाने वाली जात के लोग अपनी पहचान के रूप में प्रयोग करते हैं दोस्तों, और इसका अर्थ होता है दबाया गया या कुचला गया, अर्थात हर तरीके से उनका सिर्फ और सिर्फ शोषण ही होता था, कभी भी उनको समानता का अधिकार नहीं दिया गया। बट दोस्तों अब वक्त ऐसा है कि लगभग सभी लोग समान हो गए हैं। अगर कोई व्यक्ति किसी को जात या धर्म के आधार पर दबाने की कोशिश करता है तो उसका घोर विरोध करता है, उसके सामने खड़ा हो जाता है, विद्रोह करता है। लेकिन अब दोस्तों भारत देश का कानून भी अच्छा है, धीरे-धीरे सभी को न्याय मिलते हैं। लेकिन कुछ एक ऐसे भी मामले रहते हैं जिनकी चर्चा बहुत कम होती है, उसे सिरे से ही दबा दिया जाता है। भारत में जात व्यवस्था भी भेदभाव को जन्म देती। बिल्कुल दोस्तों, भारत में जैसे चार वर्ग बना दिए, ब्राह्मण जो ज्ञान देगा, क्षत्रिय जो युद्ध लड़ेगा, वैश्य जो व्यापार का काम करेगा, शूद्र जो साफ सफाई जूता चप्पल बनाने का कार्य करेगा। ये भी एक मुख्य कारण था जिसकी वजह से देश आज भी दोस्तों विकासशील की रेंज में है, ना कि विकसित राष्ट्र है। आप अमेरिका देखें, रूस देखें, कनाडा देखें, जापान देखें, चीन देखें, यहाँ पर कोई जात धर्म समुदाय की बात नहीं होती, मनुष्य मनुष्य बराबर है। तो आज वो देश दोस्तों क्या है, वो विकसित राष्ट्र में है। आज अपने भारत में क्या है कि मंगलवार है, शनिवार है, इस दिन ऐसा ना करो, लहसुन ना खाओ, प्याज ना खाओ, काली बिल्ली रास्ता काट गई या खाली बाल्टी रखी थी, विभिन्न प्रकार के अंधविश्वासों से लोग आज फंसे पड़े हैं। और दोस्तों इन सब चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ें, एजुकेशन पर फोकस्ड करें और दोस्तों साइंटिफिक लाइफ पर फोकस्ड करें, ताकि जो अपने देश की अर्थव्यवस्था है, जो आज एक डॉलर की कीमत सत्तर रुपये है, बहुत जल्द अगर इन चीज़ों पर सुधार किया जाए तो एक रुपये, देखिए एक रुपये के बराबर सत्तर डॉलर की वैल्यू भी हो सकती है दोस्तों। इसके लिए एक व्यक्ति कार्य नहीं करेगा, सभी की मानसिकता में परिवर्तन होना आवश्यक है। आइए दोस्तों अब आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, स्वतंत्रता के लिए किया गया संघर्ष में समानता के व्यवहार के लिए किया गया संघर्ष भी शामिल था। बिल्कुल दोस्तों, जब देश आज़ाद नहीं हुआ था तो जाति पाति बड़ी बहुत बुरी तरीके से पूरे देश में व्याप्त थी। उसका भी दोस्तों संघर्ष किया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने, जिन्होंने तीनों गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था और तीनों गोलमेज सम्मेलन 1930, 1931 और 32 में संपन्न हुए थे, वो भी लंदन में। उनका कहना था कि भारत में हमें समानता का अधिकार दिया जाना चाहिए, हमें इंसान समझना चाहिए, हमें छूने से कोई परहेज ना करे, कोई ये ना कहे कि आपको छूने से हम अपवित्र हो जाएंगे।
पानी पीने का अधिकार देना चाहिए, स्वच्छ भोजन का अधिकार, ये सब चीज़ों पर विभिन्न प्रकार की चर्चा पर दोस्तों भीमराव अंबेडकर जी ने बहुत बड़ा योगदान दिया है। इनको दलितों का मसीहा कहा जाता है। देखिए दोस्तों, आज जो आप आठ घंटे वर्क करते हैं वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की देन है, अर्थात संविधान की देन है। किसी महिला को प्रसव के दौरान मैटरनिटी लीव जो मिलती है वह डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अर्थात कॉन्स्टिट्यूशन की देन है। दोस्तों आज जो महिलाएं अच्छी अच्छी पोस्ट पर नौकरियां कर रही हैं, आईएएस और आईपीएस ऑफिसर्स बन रही हैं या रक्षा मंत्रालय रक्षा मंत्रालय में सचिव वगैरह बन रही, तो ये सब देन कॉन्स्टिट्यूशन की अर्थात डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की, क्योंकि संविधान को रचने में जो मुख्य कार्य किया है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, अर्थात इनको पितामह कहा जाता है संविधान का। उन्नीस सौ सैंतालीस में जब भारत स्वतंत्र हुआ तो संविधान में समानता को लिया गया और इसे कानूनी रूप दिया गया, परंतु आज भी असमानता व्याप्त है। दोस्तों बिल्कुल आज भी असमानता व्याप्त है। आज भी बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूशन आपको मिलेंगे, ऐसे बहुत सारे धार्मिक स्थल मिलेंगे जहां दोस्तों जात देखकर काम किया जाता है। जैसे आपको रिसेंटली एक घटना के बारे में जोड़ना चाहेंगे जो आपके एग्जाम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। केरल केरल की कुछ महीने पहले की घटना है कि वहां पर एक सबरीमाला मंदिर था जहां पर महिलाओं का आना एकदम प्रतिबंधित था। वहां पर किसी भी तरीके की कोई भी महिला आ नहीं सकती थी। बट हाई कोर्ट ने और सुप्रीम कोर्ट ने आदेश दिया कि ऐसा कुछ नहीं है, महिला पुरुष महिलाएं भी उस मंदिर के अंदर आराम से जा सकती हैं। दोस्तों ये एक समानता के लिए सही था। तो अब दोस्तों कानून बनने लगे, बट उसे फॉलो करना है। अगर इस टाइप की कभी किसी के साथ कोई घटना घटती है तो उसका विरोध दोस्तों जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों यह रहा, इतनी चीज़ें हम लोगों ने पढ़ ली हैं, एक बार और इसको रिवाइज कर लेते हैं। भारत में जाति व्यवस्था भी भेदभाव को जन्म देती है। दलित के बारे में भी पढ़ा, विविधता क्या होती है इसको भी समझा है। और डियर स्टूडेंट्स, लड़की और लड़के में भी अंतर समझा जाता, जैसे भ्रूण हत्या, लोग वंश बढ़ाने के लिए लड़कियों की भ्रूण के अंदर ही गर्भ में ही हत्या करवा देते हैं, जो कि टोटली गैर कानूनी है, इलीगल है। दोस्तों ऐसे लोगों को तो फांसी दे देनी चाहिए। देखिए दोस्तों, भेदभाव, पूर्वाग्रह अर्थात मानसिकता बनाने ला कि इस समुदाय के लोग ऐसे ही होते हैं या वैसे होते हैं। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, जैन, बौद्धिस्ट, इतने लोग भारत में इतने धर्म के लोग निवास करते हैं। हर धर्म में कोई ना कोई व्यक्ति अपवाद के रूप में कार्य करता है। तो दोस्तों ध्यान रखना चाहिए, पूर्वाग्रह कभी नहीं होना चाहिए। पहले से कोई मानसिकता क्लियर नहीं होना चाहिए कि इस धर्म का व्यक्ति इतना भयंकर हो सकता है या इस धर्म का व्यक्ति बहुत बड़ा ज्ञानी हो सकता है। दोस्तों ये क्लास यहीं पर कंप्लीट होती है। इस क्लास से आप अपना जो प्रीलिम्स है या मेंस एग्जाम की लिखने की कोशिश करें कम से कम ढाई शब्दों में। दोस्तों क्लास को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। JAI HIND, जय भारत।